animator App इस्तेमाल करके diwali ग्रीटिंग्स की एनिमेटेड GIF बनाना सीखते हैं। हम animator App में इस बार पेपर क्लिक करेंगे। इस ऑप्शन से हमारे को बैकग्राउंड के कई पेपर्स, कई बैकग्राउंड कलर्स की ऑप्शन मिलती है और हम क्योंकि एक मोमबत्ती की एनिमेशन बनाना चाहते हैं तो हम कोई लाइट पेस्टल कलर चुन लेते हैं। फिर हम कोई ब्रश और उसकी ओपेसिटी, वो कितना पारदर्शी हो, ये सिलेक्ट कर लेते हैं। हम पहले केवल आउटलाइन बनाना चाहते हैं, इसलिए हम हल्के रंग की आउटलाइन बना रहे हैं, पर ये बहुत ज़्यादा हल्का है, मैं इसकी ओपेसिटी थोड़ी कम कर देता हूँ। तो हम हर फ्रेम में जो हमारी मोमबत्ती की फ्लिकरिंग फ्लेम है, जो अस्थिर लौ है, उसकी आउटलाइन बना रहे हैं। तो हम नए फ्रेम ऐड करके उसमें मोमबत्ती की लौ किस तरीके से हिल रही है, केवल उसका आउटलाइन स्केच पहले बना रहे हैं। तो लौ राइट की तरफ गई, फिर लेफ़्ट की तरफ गई, और जो हमने स्केच किया है उसको हम फिर प्ले करके देख सकते हैं। तो हमारी एनिमेशन कुछ इस किस्म की नज़र आएगी। अब हम फिर ब्रश साइज़ और ओपेसिटी चूज़ करके जो हमने फ्रेम्स बनाए हैं उनमें लौ को कलर करना शुरू करते हैं। तो ये एनिमेशन हमारी है, हम जो भी रंग चाहें उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक साइज़ चुनकर और ठीक ओपेसिटी चुनकर फ्रेम बाय फ्रेम अपनी एनिमेशन को कलर कर देते हैं। जो हमने मोमबत्ती की लौ बनाई है उसको कलर कर देते हैं। जब हमारे सारे फ्रेम कलर हो जाते हैं तो हम अगर प्ले करके देखें तो अब हमारी मोमबत्ती की लौ कुछ इस तरीके से फ्लिकर कर रही है, अस्थिर होकर झूम रही है। अब हम इसको और रियलिस्टिक बनाने के लिए इसमें कलर्स ऐड कर सकते हैं, क्योंकि जैसा आपने देखा है मोमबत्ती की लौ में अलग-अलग रंग होते हैं, नीला भी होता है, थोड़ा लाल भी होता है। तो जैसा भी आप चाहें, जितना भी आप इसमें एफर्ट डालना चाहें, उस हिसाब से आप इसको और जो लौ है उसको और बेहतर बना सकते हैं। फ्रेम बाय फ्रेम हमने फिर से जो भी हम रंग भरना चाहते थे हर फ्रेम में हमने जाकर वो रंग भर दिया, और इसमें हम जितना भी ज़्यादा मेहनत करेंगे उतनी ज़्यादा अच्छा ये नज़र आएगा। अब हम इसको और ज़्यादा असली दिखाने के लिए थोड़ा इसमें और एनिमेशन इफ़ेक्ट डाल सकते हैं। तो जैसे हम अब थोड़ा सा इसमें धुआं दिखाना चाहते हैं, जैसे कि मोमबत्ती से हल्का सा धुआं निकल रहा था, फ्रेम बाय फ्रेम उसमें थोड़ा धुआं ऐड करना शुरू कर देते हैं। तो अब हमारी एनिमेशन कुछ ऐसी नज़र आ रही है।
मोमबत्ती की लौ बनाकर और उसमें जो भी हमें कलर और इफ़ेक्ट डालने थे वो डालकर अब हम चाहते हैं जो भी हम लिखना चाहें, जो भी हमारा मैसेज है, उसको हम लिखने के लिए नई लेयर ऐड करते हैं। हम नई लेयर इसलिए ऐड कर रहे हैं क्योंकि अगर टेक्स्ट लिखते हुए हमसे कोई गलती हुई, केवल उसी लेयर को हमें चेंज करना पड़ेगा और हमारी जो जिस लेयर में हमारी मोमबत्ती की लौ थी उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो टेक्स्ट लिखने के लिए फिर वही हम जो भी हमें कलर ठीक लगे वो कलर चूज़ करके, ब्रश साइज़, ओपेसिटी चूज़ करके फिर हम टेक्स्ट जो है वो लिखना शुरू करते हैं। टेक्स्ट को हम कैसे लिखेंगे ये भी हमारे ऊपर है। कहने का मतलब है कि हम चाहें तो हम लेटर बाय लेटर टेक्स्ट को एनिमेट कर सकते हैं, या अगर हम चाहें तो वर्ड बाय वर्ड एनिमेट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं लेटर बाय लेटर एनिमेट कर रहा हूँ, तो मैंने पहले फ्रेम में एच लिखा, फिर नया फ्रेम ऐड किया। ये हम नई लेयर पे हैं जो हमारी टेक्स्ट की लेयर थी, तो फिर नया फ्रेम ऐड किया, उसमें फिर ए लिखा, फिर नया फ्रेम ऐड किया, उसमें पी लिखा, और इस तरीके से लेटर बाय लेटर मैं लिख रहा हूँ हैप्पी दिवाली 2017। सारा टेक्स्ट लिखने के बाद अगर हम इसको प्ले करते हैं तो ये अब हमारी जो एनिमेशन है वो कुछ ऐसी नज़र आ, आ रही है। अब हम अपनी एनिमेशन को एक्सपोर्ट करना चाहते हैं GIF फाइल की तरह। इसके लिए हम ये ऊपर बटन दबाते हैं जिससे प्रोजेक्ट हमारा सेव हो जाता है। ये जो नीचे हमें स्टिकर्स नज़र आ रहे हैं ये एनिमेटर का एक और फीचर है जिसमें हम ये स्टिकर्स अपनी एनिमेशन में ऐड कर सकते हैं। इन स्टिकर्स को हम किसी और प्रकरण में देखेंगे कि इनको हम अपनी एनिमेशन में कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जब हमारा प्रोजेक्ट सेव हो गया तो एनिमेटर हमें दो ऑप्शन देता है, या तो इसको वीडियो की तरह सेव कर लो या GIF की तरह। और इसको हम डाउनलोड कर सकते हैं या सीधे Facebook पे शेयर कर सकते हैं, यूट्यूब में डाल सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं इत्यादि। इस वक्त मैं इसको केवल अपनी लोकली टैबलेट में सेव कर रहा हूँ। तो अब ये एनिमेटर एक जो हमारा हमने एनिमेशन बनाई है उसकी एक GIF फाइल जनरेट कर रहा है, और ये GIF फाइल सीधी टैबलेट की जो गैलरी है, जहाँ आप जब कैमरा में फ़ोटो खींचते हैं जहाँ वो सेव होती हैं, उसी गैलरी में ये जो GIF फाइल है ये उसी गैलरी में सेव हो जाएगी। ये हमारी फ़ाइल सेव हो गई, और अगर अब हम अपनी गैलरी खोलते हैं टैबलेट में तो वहाँ पर ये GIF फाइल है और ये पूरी बन के इस किस्म की GIF नज़र आ रही है। अब क्योंकि ये लोकली आपकी टैबलेट की गैलरी में सेव्ड है तो आप यहाँ से इसे किसी भी WhatsApp, Facebook या किसी भी अन्य सोशल मीडिया में शेयर कर सकते हैं।
ये एक और उदाहरण है एनिमेटेड GIF का। इसमें भी वही है कि एक लेयर में मोमबत्ती है और एक और लेयर में टेक्स्ट है और इसको भी मैंने GIF फ़ाइल बना के गैलरी में सेव किया। तो एक बार आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ गया कि एनिमेटर में आप कोई भी जो एनिमेशन बनाते हैं उसको as a GIF file export कर सकते हैं या एज अ वीडियो एक्सपोर्ट कर सकते हैं और GIF फ़ाइल एक्सपोर्ट करके आप सोशल मीडिया में शेयर कर सकते हैं। तो इस दिवाली औरों की एनिमेशन फॉरवर्ड करने के बदले आप अपनी एनिमेशन खुद बनाइए और उसको अपने दोस्तों को दिखाइए। आप एनिमेशन दिवाली की शुभकामनाओं की बना सकते हैं या कोई अच्छा सोशल मैसेज जो है उस, उसकी एनिमेशन बना सकते हैं। हैप्पी diwali.